क्वेश्चन दिया हुआ है, देखो, a system is given 400 calorie of heat and 100 joule of work is done by the system, then the change in internal energy of the system will be. ये बोल रहा है कि कोई सिस्टम है, थर्मोडायनेमिक सिस्टम, उसको जो हीट हमने सप्लाई करी है वो कितनी है, 400 कैलोरी के बराबर है। ठीक है, जो हीट हम सप्लाई कर रहे हैं वो कितनी है, 400 कैलोरी के बराबर है। और जो वर्क किया जा रहा है सिस्टम के थ्रू, उसको W लिख देते हैं, W इक्वल टू वो है 100 जूल के बराबर। तो 100 जूल वर्क हुआ और 400 कैलोरी हीट हमने सप्लाई करी। तो पूछा है कि बताओ कि इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज आया, जो सिस्टम है उसकी इंटरनल एनर्जी में कितना चेंज आएगा। तो कौन सा फॉर्मूला यूज करना है इसके लिए, तो first law of thermodynamics के अकॉर्डिंग डेल्टा क्यू बराबर होगा डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। तो आपको यहाँ पे डेल्टा यू फाइंड करना है तो डेल्टा क्यू माइनस डब्ल्यू कर देंगे। डेल्टा क्यू और डब्ल्यू डायरेक्टली गिवन है, लेकिन दोनों की यूनिट देखो, ये यूनिट अलग अलग है। आपको पहले क्या करना पड़ेगा, इनकी यूनिट सेम बनानी पड़ेगी। जैसे सारे आंसर जूल में है तो इसको जूल में कन्वर्ट कर लो। तो डेल्टा क्यू को हम क्या लिख सकते हैं, डेल्टा क्यू 400 इंटू 1 कैलोरी 4.2 जूल के बराबर होता है, तो 4.2 से इसको मल्टीप्लाई कर दो, ये जूल में आ जाएगा। तो इसको सॉल्व करोगे ना तो ये आएगा 1680 जूल के बराबर। तो ये जो डेल्टा क्यू आया है ये इसमें पुट करो और फिर चेंज इन इंटरनल एनर्जी बता दो। यहाँ पे डेल्टा यू किसके बराबर होगा, delta Q minus W. Delta Q है यहाँ पे 1680 और वर्क किया यहाँ पे 100 जूल, आंसर आया 1580 जूल। ये है change in internal energy of the gas. Simple एकदम। कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, for a thermodynamic process delta Q equal to minus fifty calorie and W equal to minus twenty calorie. If the initial internal energy is minus thirty calorie then find the final internal energy. बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, जो जो गिवन है डेटा पहले वो लिख देते हैं। डेल्टा क्यू दे रखा है माइनस फिफ्टी कैलोरी के बराबर, सारे डेटा आपको कैलोरी में दे रखे हैं, बहुत अच्छी बात है। W equal to minus twenty calorie. जो इनिशियल इंटरनल एनर्जी है you initial वो आपको दे रखी है माइनस थर्टी कैलोरी के बराबर। तो फाइनल जो इंटरनल एनर्जी है वो आपको पूछी जा रही है। कौन सा फॉर्मूला लगाओगे, delta Q equal to delta U plus W. Delta U का मतलब क्या है, चेंज इन इंटरनल एनर्जी।
जिसको आप U final minus U initial लिख सकते हो। देखो डेल्टा क्यू कितना दे रखा है, माइनस फिफ्टी, सिंबल के साथ वैल्यू पुट करनी है। डेल्टा यू होगा U final minus U initial, U initial कितना है, माइनस थर्टी के बराबर है, प्लस वर्क कितना है यहाँ पे, माइनस ट्वेंटी कैलोरी के बराबर है। तो बताओ ये कितना आएगा, इधर minus fifty equal to U final, ये आएगा प्लस थर्टी, ये माइनस ट्वेंटी, यानी कि ये कितना बना, ये प्लस का टेन आएगा। तो यू फाइनल क्या होगा यहाँ पे, ये आएगा माइनस का सिक्सटी कैलोरी के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। जो फाइनल इंटरनल एनर्जी है वो कितनी है, माइनस सिक्सटी कैलोरी के बराबर है। बस फॉर्मूले में आपको वैल्यू पुट करना है, सॉल्व करना है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the internal energy of an ideal diatomic gas corresponding to volume V and pressure P is U equal to 2.5 PV. The gas expands from 1 litre to 2 litre at a constant pressure of 1 atm. Find the heat supplied to the gas. देखो ये बोल रहा है कि कोई गैस उसकी जो इंटरनल एनर्जी है उसका प्रेशर और वॉल्यूम के साथ में रिलेशन है U equal to 2.5 PV, और जो गैस है वो एक्सपेंड हो रही है कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर। प्रेशर आपको दिया हुआ है 1 एटीएम के बराबर, और वॉल्यूम कितने से कितना चेंज हो रहा है, तो पहले वॉल्यूम है 1 लीटर के बराबर और बाद में वॉल्यूम हो चुका है 2 लीटर के बराबर। 1 लीटर से 2 लीटर यहाँ पे वॉल्यूम में चेंज आ रहा है। तो क्या पूछा इसने, इसने पूछा भी कितनी हीट हमने सप्लाई करी है वो कैलकुलेट करके बताओ। तो जो हीट सप्लाइड होती है उसका फॉर्मूला होता है delta U plus W, first law of thermodynamics के अकॉर्डिंग। डब्ल्यू कैलकुलेट करने के लिए आपको डेटा दे रखा है, देखो प्रेशर दे रखा है और चेंज इन वॉल्यूम भी बता रखा है। कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर अगर आप गैस एक्सपेंड कर रहे हो तो उस कंडीशन में जो वर्क डन होगा वो बराबर होता है pressure into change in volume, तो उससे वर्क आ जाएगा अपने पास। डेल्टा यू कहाँ से लेके आओगे, तो इसने बोला कि प्रेशर तो कांस्टेंट है लेकिन वॉल्यूम चेंज हो रहा है, इसका मतलब पी यहाँ पे कांस्टेंट है और वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम, वॉल्यूम चेंज होगा तो इंटरनल एनर्जी भी चेंज होगी। तो इस फॉर्मूले को आप ऐसा भी लिख सकते हो, delta U equal to 2.5 P into delta V लिख सकते हो। पी तो कांस्टेंट है, तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी किसकी वजह से होगा, चेंज इन वॉल्यूम की वजह से, और क्योंकि U और V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इस रिलेशन में, इसलिए डेल्टा U किसके बराबर आएगा, 2.5 P, ये तो कांस्टेंट है, इनटू डेल्टा V के बराबर आएगा। अब मैं ये वैल्यूज यहाँ पे पुट कर रहा हूं, देखो डेल्टा Q हमको पूछा जा रहा है, डेल्टा U की जगह आपको लिखना है 2.5 P into delta V, delta V मतलब चेंज इन वॉल्यूम, और वर्क की जगह क्या लिखेंगे, P into delta V, pressure into change in volume is equal to work done.
इसको आप लिख सकते हो 3.5 P into delta V. अब मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूं, देखो प्रेशर कितना 1 एटीएम जो कि ten raise to power five pascal के बराबर होगा। चेंज इन वॉल्यूम कितना 2 लीटर माइनस 1 लीटर यानी 1 लीटर, तो 1 लीटर, और लीटर को जब आप मीटर क्यूब में चेंज करोगे तो इंटू टेन की पावर माइनस थ्री लिखना पड़ेगा, क्योंकि आपको याद रखना है 1000 लीटर ऑफ गैस बराबर होता है 1 मीटर क्यूब के, तो 1 लीटर किसके बराबर होगा, ten raise to power minus three metre cube के बराबर होगा। सॉल्व कर लो इसको, तो ये आएगा 350 जूल के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। जो हीट यहाँ पे सप्लाई की गई है वो 350 जूल के बराबर है। आया, ठीक है। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a certain amount of ideal gas monoatomic, यानी कि आइडियल गैस को हम मोनोएटॉमिक ही कंसिडर करते हैं, आपको पता ही है, needs 20 joule of heat energy to raise its temperature by 10 degree centigrade at constant pressure. Find the heat needed for the same temperature rise at constant volume, है ना। देखो क्या बोला इसने कि कोई मोनोएटॉमिक गैस है, आइडियल गैस है, मोनोएटॉमिक गैस है, और उसके लिए हम 20 जूल हीट उसको सप्लाई कर रहे हैं कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर, उसका टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड से राइज करने के लिए। तो कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर जो हीट सप्लाई करते हैं उसका फॉर्मूला होता है म्यू सीपी डेल्टा टी। तो यहाँ पे हम लोग कितनी हीट सप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे 20 जूल हीट सप्लाई कर रहे हैं, और टेम्परेचर कितना इंक्रीज किया जा रहा है, 10 डिग्री सेंटीग्रेड से इंक्रीज किया जा रहा है, ठीक है जी। फिर इसने बोला कि कितनी हीट हमको चाहिएगी अगर हम कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर हीट सप्लाई करें और सेम टेम्परेचर हमें राइज करना हो, मतलब क्या पूछा है, delta Q at constant volume पूछा है, जिसका फॉर्मूला होता है म्यू सीवी डेल्टा टी, ठीक है। अब एक काम करते हैं, देखो इसमें सिंपली इसको आप सॉल्व कर सकते हो, delta Q at constant volume आपको पता करना है। अब इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड करो, delta Q at constant volume, second equation को फर्स्ट से डिवाइड कर रहा हूं, delta Q at constant pressure बराबर होगा, देखो म्यू कैंसिल, ये आएगा सीवी अपॉन सीपी और डेल्टा टी यहाँ पे कैंसिल, समझ रहे हो, delta T cancel mu cancel, तो ये आएगा CV upon CP. Second equation को फर्स्ट से हमने डिवाइड किया है। Delta Q at constant volume हमको पूछा जा रहा है, delta Q at constant pressure हमको दिया हुआ है 20 जूल, और सीपी अपॉन सीवी ये जो रेशियो होता है ये गामा को रिप्रेजेंट करता है, तो ये क्या लिखा है यहाँ पे सीवी अपॉन सीपी, यानी कि एक्चुअल में 1 अपॉन गामा लिखा है। और गामा क्या होता है, मोनोएटॉमिक गैस के लिए क्या होता है गामा, फाइव बाई थ्री के बराबर, तो उसका उल्टा करो थ्री बाई फाइव आ जाएगा। तो बताओ आंसर क्या हुआ, delta Q at constant volume ये होगा twenty into three upon five, ये होगा 12 जूल, ये अपना आंसर है, मतलब बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। याद रखना है कि जैसे मोनोएटॉमिक गैस बोल दे तो मोनोएटॉमिक गैस के लिए गामा फॉर मोनोएटॉमिक गैस ये तो होता है फाइव बाई थ्री, और अगर डाई एटॉमिक गैस बोल दे तो डाइएटॉमिक गैस बोलते तो सेवन बाई फाइव के बराबर होगा। ठीक है, याद रखना है। ये दोनों वैल्यूज तो याद ही होनी चाहिए क्योंकि कई क्वेश्चंस में हम इसको यूज करेंगे, तो ये तो याद ही कर लेना। डाइएटॉमिक गैस है तब तो सेवन अपॉन फाइव, गामा क्या होगा सेवन अपॉन फाइव, और मोनोएटॉमिक गैस है तो five by three. Next question देखो, find the ratio of work done by an ideal diatomic gas to the heat supplied by the gas in isobaric process. ये बोला आइसोबारिक प्रोसेस है। अच्छा, आइसोबारिक प्रोसेस का मतलब क्या होता है? प्रेशर कांस्टेंट है इसमें। अगर किसी भी प्रोसेस के दौरान प्रेशर कांस्टेंट रहता है तो उसको हम आइसोबारिक प्रोसेस बोलते हैं। तो ये बोल रहा है कि कोई डायएटॉमिक गैस है, उसके लिए वर्क डन और जो हीट सप्लाई की गई है डेल्टा क्यू, उनका रेशियो आपको कैलकुलेट करके बताना है। ठीक है, और जो प्रोसेस है वो कौन सी है? आइसोबारिक प्रोसेस है। और आइडियल डाईएटॉमिक गैस की बात कर रहा है, कौन सी गैस की बात कर रहा है? आइडियल डाईएटॉमिक गैस की बात कर रहा है। चलो फॉर्मूला लिखते हैं पहले तो। First law of thermodynamics के according delta Q equal to delta U plus W. हमें W अपॉन डेल्टा क्यू चाहिए तो पूरी इक्वेशन को डेल्टा क्यू से डिवाइड कर दो। इधर तो बनेगा वन, इधर आएगा delta U upon delta Q plus W upon delta Q. अब ये W अपॉन डेल्टा क्यू ये तो आपको चाहिए। अब delta U upon delta Q, अब इसकी वैल्यूज पुट करता हूं मैं। देखो डेल्टा यू को हम लिख सकते हैं म्यू सीवी डेल्टा टी, और डेल्टा क्यू को हम लिख सकते हैं, ये आइसोबारिक प्रोसेस है इसलिए जो हीट सप्लाई की गई है वो लिखी जाएगी म्यू सीपी डेल्टा टी। देखो डेल्टा यू को आप any time mu CV delta T लिख सकते हो, क्यों? क्योंकि कांस्टेंट वॉल्यूम के ऊपर डेल्टा टी से टेम्परेचर राइज करने के लिए जो हीट सप्लाई की जाती है वो पूरी की पूरी इंटरनल एनर्जी को चेंज करती है, तो डेल्टा यू हमेशा म्यू सीवी डेल्टा टी के बराबर आप लिख सकते हो। अब ये डब्ल्यू अपॉन डेल्टा क्यू आ जाएगा इधर, ये म्यू और डेल्टा टी हम कैंसिल कर देंगे, सीवी अपॉन सीपी बनेगा जो कि वन अपॉन गामा को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। ठीक है, अब ये कौन सी गैस है? डाईएटॉमिक गैस है। फोर डाईएटॉमिक गैस जो गामा होता है वो होता है सेवन बाई फाइव के बराबर, तो यहाँ पे क्या लिखना पड़ेगा? फाइव बाई सेवन, उल्टा करना पड़ेगा, फाइव बाई सेवन लिखना पड़ेगा। अब डब्ल्यू अपॉन डेल्टा क्यू ये आपको पूछा जा रहा है तो बस डब्ल्यू अपॉन डेल्टा क्यू अलग कर लो, बाकी सब उधर ले जाओ। One minus five by seven क्या आएगा? ये आएगा टू बाई सेवन, ये अपना आंसर है, मतलब बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। आया समझ में? सिंपल। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, one gram of water changes from liquid to vapour at constant pressure one ATM. The volume increases from one cc to sixteen hundred seventy one cc.
The heat of vaporization at this pressure is 540 calorie per gram. Find the increase in internal energy of the water. तो वाटर की जो इंटरनल एनर्जी है वो कितनी इंक्रीज होगी, डेल्टा यू पूछा है। पहले मैं इक्वेशन लिख देता हूँ, delta Q equal to delta U plus W. तो डेल्टा यू आपको पूछा जा रहा है जो कि बराबर होगा डेल्टा क्यू माइनस डब्ल्यू के। अब यहाँ पे एक चीज नोटिस करो कि आप क्या कर रहे हो, कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर जो वाटर है उसको गर्म कर रहे हो और वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब वो स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है, तो उसके लिए कितनी हीट देनी पड़ेगी, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, delta Q equal to M into L, latent heat of vaporization यहाँ पे आएगी क्योंकि वाटर किसमें कन्वर्ट हो रहा है, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। माइनस डब्ल्यू किसके बराबर होगा, तो पी इंटू डेल्टा वी के बराबर होगा, pressure into change in volume. ठीक है, प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट रहेगा क्योंकि आइसोबारिक प्रोसेस है, या फिर ऐसा बोल सकते हो कि प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट बोला गया है, तो कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर हम वाटर को गर्म कर रहे हैं जिससे वो स्टीम में कन्वर्ट हो रहा है। तो आपको वर्क के लिए फॉर्मूला यूज करना है पी इंटू डेल्टा वी। अब आपको बस वैल्यूज पुट करनी है, सॉल्व करना है। मास कितना दे रखा है, वन ग्राम, वन ग्राम लिख दिया। लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन कितनी है यहाँ पे, यह है 540 कैलोरी पर ग्राम। तो जो पर ग्राम होगा वो तो इस वन ग्राम वाली यूनिट से कैंसिल हो जाएगा, और जो कैलोरी में आपको ये हीट दे रखी है इस कैलोरी को 4.2 से मल्टीप्लाई करके हम जूल में चेंज कर देंगे। ठीक है, या तो भाई वन ग्राम को यहाँ पे ten raise to power minus three kilogram लिखो, फिर नीचे भी ten raise to power minus three kilogram लिखना पड़ेगा, तो वो टेन की पावर माइनस थ्री आपस में कैंसिल हो जाएगा। तो चाहो तो वैसे लिख दो या सिंपली ऐसे लिख सकते हो। माइनस प्रेशर कितना है वन एटीएम जो कि ten raise to power five pascal के बराबर होता है। चेंज इन वॉल्यूम कितना है, तो वन सीसी से sixteen hundred seventy one CC इतना वॉल्यूम चेंज हो गया। तो चेंज कितना हुआ वॉल्यूम, 1671 में से वन माइनस कर दो तो ये आएगा 1670। और सीसी का मतलब क्या होता है, टेन की पावर सेंटीमीटर क्यूब को हम सीसी बोलते हैं, ये होता है ten raise to power minus six metre cube के बराबर। वन सीसी कितना होता है, वन सीसी, वन सेंटीमीटर क्यूब को हम बोलते हैं वन सीसी। तो ये मीटर क्यूब में चेंज करोगे तो टेन की power minus six metre cube के बराबर आएगा ये। ठीक है, बस आपको वैल्यूज पुट करके सॉल्व कर देना है। जैसे इसको मल्टीप्लाई करो, ये कितना बनेगा यहाँ पे, ये आएगा टू टू सिक्स एट के बराबर, माइनस, अब देखो ये टेन की पावर माइनस सिक्स और टेन की पावर फाइव ये कैंसिल करोगे और साथ में एक जीरो भी उड़ जाएगा, तो ये आएगा वन सिक्सटी सेवन। तो पूरा सॉल्व कर लो इसको, माइनस कर दो, माइनस करेंगे तो ये क्या आएगा टू वन जीरो वन जूल। ये अपना फाइनल आंसर होगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, ये बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Q calorie of heat is required to raise the temperature of 1 mole of a monoatomic gas from 20 degree centigrade to 30 degree centigrade at constant pressure. Find the amount of heat required to raise the temperature of 1 mole of diatomic gas from 20 degree centigrade to 25 degree centigrade at constant pressure. ये बोल रहा है कि पहले हमने एक मोनोएटॉमिक गैस ली और उसका 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर राइज किया, तो उसके लिए हमें हीट देनी पड़ी, क्यू कैलोरी ऑफ हीट हमको सप्लाई करनी पड़ी। फिर ये बोल रहा है कि अगर हम 1 मोल डाईएटॉमिक गैस लेते हैं और उसका टेम्परेचर 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाते हैं तो उसके लिए कितनी हीट देनी पड़ेगी। तो कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर आप हीट सप्लाई कर रहे हो, उसका फॉर्मूला होगा delta Q equal to mu C P delta T. अब ये मोनोएटॉमिक गैस, डाईएटॉमिक गैस ऐसी बात कर रहा है और इनके लिए आपको सीपी की वैल्यू पता होती है। सीपी का फॉर्मूला आपको पता होता है मोनोएटॉमिक गैस, डायएटॉमिक गैस के लिए। देखो कोई भी गैस हो, मैं एक जनरल फॉर्मूला लिख देता हूं पहले, जैसे delta Q at constant pressure हमको कैलकुलेट करना है तो म्यू सीपी का फॉर्मूला क्या होता है, सीपी को हम लिख सकते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम की टर्म्स में F by two plus one into R into delta T. अब ये जो एफ है ये है डिग्री ऑफ फ्रीडम। अगर मोनोएटॉमिक गैस होगी तो उसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होती है, 3। अगर डायएटॉमिक गैस है तो उसके लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है 5। तो बस वो वैल्यू पुट करके सॉल्व कर देंगे इसको। तो जैसे ये सीधा भी आप याद रखो वैसे वैल्यूज, लेकिन मैंने फॉर्मूला लिख दिया है यहाँ पे, तो उससे सॉल्व कर लेते हैं। Delta Q at constant pressure first case में इसने बोला कि क्यू कैलोरी ऑफ हीट हमको सप्लाई करनी पड़ी, तो मैं फर्स्ट केस में इस फॉर्मूले को अप्लाई कर रहा हूँ। इसमें डेल्टा क्यू की जगह मैं क्यू लिख देता हूँ, क्योंकि इसने जो हीट सप्लाई करी है वो क्यू हीट सप्लाई करी है। म्यू यानी नंबर ऑफ मोल्स, क्वेश्चन में बोला गया कि 1 मोल हमने गैस ली है। एफ मतलब मोनोएटॉमिक गैस के लिए डिग्री ऑफ फ्रीडम होगा 3, तो three by two plus one यानी कि आएगा five by two into R. और डेल्टा टी कितना है, 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 30 डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर चेंज किया हमने। ये आया समझ में? तो ये पहली इक्वेशन आ गई अपने पास में, थोड़ा सॉल्व कर लो चाहे इसको। Q इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये 2 से कैंसिल करोगे तो 5 और ये आएगा 25 आर के बराबर। फिर सेकंड केस लेते हैं। सेकंड केस में डाईएटॉमिक गैस है तो उसके लिए जो हीट सप्लाई करनी पड़ी मान लो वो क्यू डैश है, तो डेल्टा क्यू की जगह क्यू डैश लिख दिया। नंबर ऑफ मोल्स इसके भी 1 दे रखे हैं क्वेश्चन में। Degree of freedom diatomic gas के लिए क्या होगी 5, तो five by two plus one ये बनेगा seven by two into R into delta T कितना है, तो डायएटॉमिक गैस का टेम्परेचर 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाना है, मतलब 5 डिग्री सेंटीग्रेड का चेंज करना है, तो 5 आएगा यहाँ पे। ये पहली इक्वेशन मान लो, ये दूसरी इक्वेशन मान लो, दोनों को आपस में डिवाइड कर देते हैं, तो क्यू डैश अपॉन क्यू बराबर आएगा सेवन आर by two into five divided by क्या आएगा, ट्वेंटी फाइव आर। तो आर से तो आर उड़ा दोगे, ये कितना आएगा, सेवन बाई टेन। तो क्यू डैश अपना आ गया यहाँ पे Q into seven by ten. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, सी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। जो सेकंड केस में हीट सप्लाई करनी पड़ेगी डाई एटॉमिक गैस को, वो कितनी होगी, सेवन बाई टेन क्यू के बराबर होगी। ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a gas expands with temperature according to the relation V equal to K T power two by three. What is the work done when the temperature changes by 30 degree centigrade? जो चेंज इन टेम्परेचर है यानी कि T two minus T one, वो कितना दे रखा है, 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर दे रखा है। ये बोल रहा है कि इसके लिए कितना वर्क करना पड़ेगा हमको। ठीक है, कोई गैस है वो एक्सपेंड हो रही है और जो टेम्परेचर है वो वॉल्यूम के साथ में इस रिलेशन से यहाँ पे बताया हुआ है कि वॉल्यूम और जो टेम्परेचर उसमें ये रिलेशन होगा। पूछा है कि वर्क डन कितना होगा, तो वर्क का फॉर्मूला क्या होता है, P D V integration from V one to V two. ये फॉर्मूला हम यूज करेंगे। अगर प्रेशर कांस्टेंट होता तो डायरेक्टली आप लिख सकते थे P into V two minus V one, लेकिन यहाँ पे प्रेशर के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, इसका मतलब प्रेशर कांस्टेंट नहीं है शायद, इसलिए इसने बताया भी नहीं है। तो हम एक काम करते हैं, ये जो फॉर्मूला है इसको यूज करते हैं, लेकिन इसमें जब प्रेशर की आपके पास कोई इंफॉर्मेशन नहीं है तो सॉल्व कैसे करोगे, तो P को यहां से हटाना पड़ेगा इक्वेशन से। ठीक है, तो P को कैसे हटाओगे आप, अब इसको हटाने का तरीका देखो, मैं यहाँ पे देख रहा हूं कि मुझे चेंज इन टेम्परेचर बता रखा है कि T2 और T1 का जो डिफरेंस है ना वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर है। तो टेम्परेचर के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन है, ठीक है, तो उसके टर्म्स में ही फॉर्मूला कन्वर्ट करना पड़ेगा। आपके पास Ideal Gas Equation होती है जो कि होती है PV equal to mu R T. ठीक है, म्यू मतलब नंबर ऑफ मोल्स है यहाँ पे। अभी ये जो रिलेशन है इसको हम यूज करेंगे। देखो P को अगर आपको हटाना है इक्वेशन से तो P की जगह आप क्या लिख सकते हो, mu R T upon V लिख सकते हो। ठीक है, तो ये जो इक्वेशन है इसको आप लिख सकते हो mu R T upon V into, साथ में क्या आ गया यहाँ पे, ये जो dV है ये आ गया, और V1 से V2। लेकिन अभी भी एक समस्या है, यहाँ पे जो चेंज इन टेम्परेचर है उसकी इंफॉर्मेशन अपने पास है, यहाँ पे चेंज इन वॉल्यूम या इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन है नहीं, तो V को भी यहाँ से हटाना पड़ेगा आपको। अब V को कैसे हटाओगे, उसके लिए ये वाला रिलेशन यूज करना है, वॉल्यूम और टेम्परेचर वाला। V की जगह तो आप पता है क्या लिख सकते हो, K T power two by three लिख सकते हो। फिर dV को कैसे हटाओगे, तो अब इसको ध्यान से समझना। देखो ये जो पहली इक्वेशन लिखी है मैं इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं विद रेस्पेक्ट टू टी, ये वाली जो इक्वेशन है ना इसको डिफ्रेंशिएट कर रहा हूं।
तो ये आएगा dV by D T equal to K into T की पावर टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री आगे चला जाएगा और टी की power two by three minus one यानी कि माइनस का वन बाई थ्री आएगा। फिर dv इक्वल टू हम लिख देंगे यहाँ से टू बाई थ्री के टी की power minus one by three into D T. ये आ गया dv। अब ये उठा के आपको इस इक्वेशन में पुट करना है और वर्क कैलकुलेट करना है। अब क्योंकि आप टी की टर्म्स में इक्वेशन कन्वर्ट कर रहे हो तो अब आपको टेम्परेचर की लिमिट्स लगानी है टी वन से टी टू। बाकी एज इट इज लिखो, जैसे म्यू आर टी, डीवी की जगह लिखूँगा मैं टू बाई थ्री के टी की power minus one by three into D T, और नीचे क्या आएगा यहाँ पे वी, और वी की वैल्यू किसके बराबर है, के टी की पावर टू बाई थ्री के बराबर है। तो थोड़ा सा सॉल्व करो इसको। अच्छा ये के तो उड़ ही जाएगा वैसे, ये तो के तो कैंसिल ही हो गया यहाँ पे, और ये टी की पावर टू बाई थ्री है, ये ऊपर जाएगा तो टी की पावर माइनस का टू बाई थ्री बनेगा, माइनस का टू बाई थ्री और माइनस का वन बाई थ्री ये मिला के वन बन जाएगा, टी की पावर माइनस वन, और ये टी है यहाँ पे, ये भी उससे कैंसिल, मतलब यहाँ पे सिर्फ बचेगा म्यू आर और टी, यहाँ पे ये सारे टी कैंसिल हो गए, टू बाई थ्री, तो ये आगे लिख देते हैं, कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन में टी वन से टी टू की लिमिट लगानी है और सिर्फ डी टी बच रहा है, बाकी चीज़ें यहाँ पे कैंसिल हो रही है। बस ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा इससे। देखो two by three mu R D T का इंटीग्रेशन होगा टी, फिर आप लिमिट्स लगाओगे टी वन से टी टू, तो पहले अपर लिमिट पुट करोगे फिर लोअर लिमिट, तो T two minus T one बनेगा, जिसकी वैल्यू डायरेक्टली आपको थर्टी डिग्री दे रखी है। तो डब्ल्यू इक्वल टू क्या आ जाएगा two by three mu R, और ये जो upper limit minus lower limit put करने पे T two minus T one बन रहा है यहाँ पे, इसकी वैल्यू कितनी है थर्टी के बराबर है। तो बताओ आंसर क्या आया, ये आएगा ट्वेंटी म्यू आर के बराबर। ये अपना फाइनल आंसर है। तो सेकंड वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, a system changes from state P1 V1 to P2 V2 as shown in figure. What is the work done by the system? आपको work done by the system पूछा जा रहा है। यहाँ पे ग्राफ दिखा रखा है जो कि प्रेशर और वॉल्यूम के बीच में ग्राफ है, जिसको हम इंडिकेटर डायग्राम भी बोलते हैं। और आपको ये पूछा जा रहा है कि इस प्रोसेस के दौरान वन से टू स्टेट तक गैस को ले जाने के दौरान कितना वर्क हुआ। तो याद रखना है कि इंडिकेटर डायग्राम में ग्राफ और वॉल्यूम एक्सिस के बीच का ये वाला जो एरिया होगा, ये पूरा एरिया किसको रिप्रेजेंट करेगा, वर्क डन को रिप्रेजेंट करेगा। तो सिंपली आपको ये वाला एरिया कैलकुलेट करना है। अब कैसे कैलकुलेट करोगे, तो इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दो। एक तो यहाँ पे ये ट्रायंगल बन गया और एक यहाँ पे रेक्टेंगल बन गया, तो टोटल जो एरिया है वो वर्क को रिप्रेजेंट करेगा। लिख देता हूं एरिया ऑफ पीवी ग्राफ।
ये किसके बराबर होगा, वर्क डन के बराबर होगा। ये जो ट्राइंगल है इसका एरिया होगा one by two base into height. Base है यहाँ पे वन से लेके फोर यानी कि थ्री के बराबर, और हाइट कितनी है, हाइट है टू से लेके सिक्स यानी कि four into ten raise to power five के बराबर। हाइट है टू से लेके सिक्स यानी कि फोर का गैप है ना, तो four into ten raise to power five लेना है। और बेस कितना है इसका, तो वन से लेके फोर यानी कि थ्री का गैप है, इसका मतलब थ्री लेना है। प्लस फिर ये क्या गया यहाँ पे रेक्टेंगल, इसका एरिया क्या होगा, तो दोनों साइड्स को मल्टीप्लाई कर दो, लेंथ, लेंथ इंटू विड्थ। ये लेंथ तो है थ्री और विड्थ कितनी है two into ten raise to power five के बराबर। सॉल्व कर दो इसको, कितना आएगा, तो ये आएगा टू से कैंसिल करोगे तो six into ten raise to power five, और ये इधर क्या आएगा, ये भी six into ten raise to power five, यानी कि आ गया twelve into ten raise to power five joule के बराबर। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। सिंपल एकदम। जब भी आपको इंडिकेटर डायग्राम दे रखा हो तो उसका जो एरिया होगा वो हमेशा किस चीज को रिप्रेजेंट करेगा, वर्क डन को। An ideal gas is taken through series of changes A, B, C, A. Find the amount of work involved in the cycle. देखो यहाँ पे एक साइकिल दिखा रखा है ए बी सी ए, और आप देख पा रहे हो कि ये क्या है, एक क्लॉकवाइज साइकिल है। और क्लॉकवाइज साइकिल में जो वर्क डन होता है वो किसके बराबर होता है बताओ, साइकिल के एरिया के बराबर होगा। तो हम लिख देंगे W equal to area of the cyclic process. ठीक है, तो इसका एरिया निकाल लो, ये ट्राइंगल का एरिया देखना है बस, वन बाई टू बेस कितना, तो वी वन से लेके थ्री वी वन यानी कि टू we one का गैप है, और पी वन से फोर पी वन यानी कि थ्री पी वन का गैप है। यही अपना आंसर है, यानी कि three P one V one अपना फाइनल आंसर है। देख लो इसमें बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। आया समझ में? इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the work done by the gas in the state diagram. अब ये जो स्टेट डायग्राम है इसको देखो, इसमें जो साइकिल आपको दिखा रखा है वो एक एंटी क्लॉकवाइज साइकिल है, और एंटी क्लॉकवाइज साइकिल में जो वर्क डन है वो हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है, याद रखना है। तो इसमें जो वर्क डन होगा वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो आपको वर्क डन बताना है, और आपको पता है कि साइक्लिक प्रोसेस में जो वर्क डन है वो हमेशा साइकिल के एरिया के बराबर होता है, मतलब इस वाले एरिया के ये बराबर होगा। ठीक है, तो work done equal to area of cyclic process.
ठीक है, एरिया कितना होगा, तो ये ट्रायंगल है, इसका एरिया होगा one by two base into height. Base कितना है 200 से 450, यानी कि 250 का डिफरेंस है, इनटू देखो ये सेंटीमीटर क्यूब में दे रखा है, सीसी मतलब सेंटीमीटर क्यूब, जिसको मीटर क्यूब में चेंज करना है तो 10 की पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हाइट कितनी है ट्रायंगल की, 100 से 200, यानी कि डिफरेंस कितना हुआ, 100 का डिफरेंस हुआ। और ये किलो पास्कल में दे रखा है तो किलो मतलब 10 की पावर 3। सॉल्व कर लो इसको, कितना आएगा देखते हैं। जीरो तो सारे ही उड़ जाएँगे, देखो ये आपस में 25/2 यानी कि 12.5 जूल आएगा वर्क। और क्योंकि ये एंटी क्लॉकवाइज साइकिल है इसलिए जो वर्क डन है वो क्या होगा, नेगेटिव में होगा, इसलिए इसको नेगेटिव सिंबल के साथ में लिखना चाहिए। तो मैं माइनस का सिंबल यहाँ पे लगा देता हूँ, तो आंसर होगा माइनस ट्वेल्व पॉइंट फाइव जूल, यानी कि बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है, in the given figure for two processes initial and final state are same. If delta Q A and delta Q B are respectively the heat supplied to the system, then आपको बताना कि कौन सी वाली हीट ज्यादा होगी। देखो ये इनिशियल स्टेट है और ये फाइनल स्टेट है, दोनों जो प्रोसेस है उनके लिए इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है। यानी कि इनिशियल स्टेट में मान लो जो गैस है उसका टेम्परेचर है टी वन और फाइनल स्टेट में है टी टू, तो दोनों जो प्रोसेस है उनके लिए चेंज इन टेम्परेचर क्या हो गया, सेम हो गया। भाई टी वन से टी टू टेम्परेचर पे जा रही है गैस, है ना, इसका मतलब चेंज इन टेम्परेचर यहाँ पे दोनों के लिए क्या है, सेम है, यानी कि डेल्टा टी यहाँ पे दोनों के लिए क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। अगर डेल्टा टी सेम है तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी भी सेम होगा, क्योंकि इंटरनल एनर्जी में जो चेंज आता है वो किसकी वजह से आता है, टेम्परेचर में चेंज आने की वजह से आता है। तो टेम्परेचर में चेंज दोनों के लिए बराबर आ रहा है, इसका मतलब चेंज इन इंटरनल एनर्जी दोनों के लिए सेम होगा। तो डेल्टा यू सेम है दोनों प्रोसेस के लिए। अब आपको पता है first law of thermodynamics से डेल्टा क्यू इक्वल टू क्या होगा, डेल्टा यू प्लस डब्ल्यू। अब डेल्टा यू की वैल्यू दोनों के लिए सेम, तो वर्क पे डिपेंड करेगा कि डेल्टा क्यू किस प्रोसेस के लिए ज्यादा है। अब जिस प्रोसेस में वर्क ज्यादा होगा उसके लिए डेल्टा क्यू भी ज्यादा होगा। और वर्क पता करना आपको आता है इंडिकेटर डायग्राम में, जो ग्राफ दे रखा होता है, जैसे ये ए वाला ग्राफ है तो इसके नीचे का जो एरिया होगा पूरा, ये वाला जो एरिया होगा ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, वर्क, वर्क डन को रिप्रेजेंट करेगा। तो मान लो इसमें ए वाली प्रोसेस में वर्क डन है डब्ल्यू ए, और जो बी वाली प्रोसेस है उसमें वर्क डन है मान लो डब्ल्यू बी, तो बी वाला जो ग्राफ है ये इसके नीचे का एरिया देखना है तो ये होगा डब्ल्यू बी। कौन सा ज्यादा होगा दोनों में से, ये ए वाली प्रोसेस का एरिया ज्यादा है, इस वाले ग्राफ का एरिया ज्यादा है, इसका मतलब वर्क डन इसमें ज्यादा होगा, तो डब्ल्यू ए ज्यादा है डब्ल्यू बी की कंपैरिजन में। और अगर डब्ल्यू ए ज्यादा है डब्ल्यू बी की कंपैरिजन में, इसका मतलब delta Q in process A क्या होगा, ज्यादा होगा delta Q in process B की कंपैरिजन में, ये इसका मतलब है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है।
आया समझ में? दोनों प्रोसेस के अंदर डेल्टा यू सेम होगा। समझ गए क्या? इनिशियल और फाइनल स्टेट जब भी किसी प्रोसेस में सेम होगी तो इसका मतलब उसमें change in internal energy same आएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a thermodynamic system undergoes cyclic process A B C D A, find the work done by the system in the cycle. देखो एक साइक्लिक प्रोसेस है और ये साइकिल कैसे चल रहा है, ए से पहले बी, बी से सी, सी से डी और डी से वापस ए, ऐसे ये साइक्लिक प्रोसेस रिपीट हो रही है। ठीक है, अब इस प्रोसेस में कितना वर्क हुआ ये हमको कैलकुलेट करके बताना है। तो साइक्लिक प्रोसेस में वर्क डन किसके बराबर होता है, एरिया ऑफ द लूप के बराबर होता है। तो यहाँ पे दो छोटे-छोटे लूप बन रहे हैं, एक तो ये वाला लूप बन रहा है, कौन सी डायरेक्शन में है ये, ये है एंटी क्लॉकवाइज, और एक ये वाला लूप बन रहा है, ये कौन सी डायरेक्शन में है, ये देखो क्लॉकवाइज है, देख रहे हो। और दोनों का एरिया बराबर होगा क्योंकि दोनों का देखो साइज बराबर है। अगर आप ध्यान से देखोगे ना डायग्राम, तो ये वाला लूप और ये वाला, ये वाला जो लूप, मतलब ये वाला जो ट्रायंगल है और ये वाला जो ट्रायंगल है, इनका एरिया इक्वल ही आएगा। अगर एरिया बराबर आएगा तो ये वाला जो वर्क होगा और ये वाला जो वर्क होगा ये बराबर होगा। लेकिन आपको पता है एंटी क्लॉकवाइज साइकिल में वर्क डन क्या होता है, नेगेटिव। तो ये वाला जो वर्क डन है ये होगा माइनस डब्ल्यू, ये वाला जो वर्क डन है ये होगा प्लस डब्ल्यू, और दोनों को ऐड करोगे तो टोटल जो वर्क आएगा वो क्या आएगा, जीरो आएगा। तो आंसर क्या है इसका, जीरो। कोई कैलकुलेशन नहीं करनी है, आंसर है जीरो, मतलब बी वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। बोलो आया क्या समझ में? आपको साइक्लिक प्रोसेस में लूप का एरिया पता करना होता है। यहाँ पे दो लूप बन गए, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो एक का वर्क पॉजिटिव एक का नेगेटिव। अगर ये एक छोटे बड़े लूप होते तो फिर पॉजिटिव वर्क में से नेगेटिव वर्क सब्ट्रैक्ट कर देते, जो भी आता पॉजिटिव या नेगेटिव में साइक्लिक प्रोसेस के अकॉर्डिंग आंसर आ जाता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in process AB 400 joule of heat is added to the system and in process BC 100 joule of heat is added to the system. Find the heat absorbed by the system in the process AC. देखो ये बोल रहा है कि ये जो AB प्रोसेस है, इस प्रोसेस के दौरान हमने जो हीट सप्लाई करी है सिस्टम को वो कितनी है, 400 जूल के बराबर है, है ना। यहाँ पे जो हीट दे रहे हैं वो कितनी है, 400 जूल के बराबर है। फिर ये जो प्रोसेस बीसी है इसमें जो हीट हमने सप्लाई करी है वो कितनी है, 100 जूल के बराबर है। तो ये पूछ रहा है कि अगर हम प्रोसेस एसी करते, ये वाली जो प्रोसेस होती, तो इसमें कितना हमको हीट सप्लाई करनी पड़ती, ठीक है, इसमें कितनी हीट एब्जॉर्ब होती है। तो डेल्टा क्यू आपको कैलकुलेट करके बताना है। तो पहले तो हम देखते हैं कि ये वाली जो प्रोसेस है ए से बी और बी से सी, अगर इसको एक कंप्लीट प्रोसेस माना जाए तो ए से बी, बी से सी गए तो ए बी सी एक प्रोसेस हो गई और दूसरी प्रोसेस है ए सी, ये दो प्रोसेस है। ये जो ए बी सी प्रोसेस है इसमें टोटल आप कितनी हीट सप्लाई कर रहे हो, Delta Q A B C process में कितनी है, तो 400 प्लस 100 यानी कि 500 जूल आप हीट सप्लाई कर रहे हो इस वाली प्रोसेस में, ठीक है। और इस प्रोसेस में जो वर्क हुआ वो कितना हुआ है, तो work done in process A B C, ये कैसे फाइंड करोगे, तो आपको ये जो आपको प्रोसेस दे रखी है ए बी सी, आपको इस ग्राफ के और वॉल्यूम एक्सिस के बीच का ये वाला एरिया फाइंड करना है। ये पूरा एरिया हम फाइंड कर लेंगे तो इससे अपने पास वर्क डन आ जाएगा। कितना होगा ये वर्क डन, तो ये देखो एक रेक्टेंगल बन गया, इसका एरिया होगा, दोनों साइड्स को मल्टीप्लाई कर दो, तो ये वाली जो साइड है ये तो है six into ten raise to power four, और ये वाली साइड कितनी है, ये टू से लेके फोर यानी कि two into ten raise to power minus three. Solve करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा वन ट्वेंटी जूल के बराबर। तो इतना वर्क हुआ, ठीक है। अब first law of thermodynamics लगाते हैं यहाँ पे। First law of thermodynamics के according delta Q equal to delta U plus W होता है। तो जो प्रोसेस <coughs> एबीसी है उसके लिए मैं इसको अप्लाई कर रहा हूँ। डेल्टा क्यू कितना है इसमें 500, डेल्टा यू, डेल्टा यू छोड़ दो पता नहीं है, प्लस वर्क डन कितना है 120, तो डेल्टा यू कितना आया यहाँ से, ये आएगा 500 में से 120 माइनस करो 380 आ जाएगा, ये 380 जूल। तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी आपके पास आ गई 380 जूल। अब एक चीज देख के बताओ इस डायग्राम के अंदर कि ये जो प्रोसेस है ए बी सी, इसमें इनिशियल स्टेट क्या है ए, फाइनल स्टेट क्या है सी, और ये जो प्रोसेस है ए सी, इसके अंदर इनिशियल स्टेट क्या है ए, फाइनल स्टेट क्या है सी। इन दोनों ही प्रोसेस के अंदर इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम है, एबीसी में और एसी के अंदर। और अगर इनिशियल और फाइनल स्टेट सेम होती है तो क्या चीज सेम हो जाती है, change in internal energy same हो जाएगा। मान लो कि इसका यहाँ पे टेम्परेचर है टी वन और यहाँ पे है मान लो टी टू, तो इस प्रोसेस के लिए भी चेंज इन टेम्परेचर होगा T two minus T one और इसके लिए भी होगा T two minus T one. तो चेंज इन टेम्परेचर सेम है, इसका मतलब दोनों प्रोसेस में change in internal energy same होगा। Delta U in process A B C and delta U in process A C, ये क्या होगा सेम। अब ये जो first law of thermodynamics है इसके अकॉर्डिंग अब मैं ये जो एसी प्रोसेस है इसके लिए इस इक्वेशन को लिख रहा हूं, तो delta Q in process AC बराबर होगा डेल्टा यू, जो अभी आपने एबीसी प्रोसेस के लिए फाइंड किया है वही लिखना है, क्योंकि change in internal energy same है। वर्क डन कितना होगा, तो वर्क डन तो आप इस ग्राफ के, मतलब ये वाला जो एसी वाला ग्राफ है इसके नीचे के एरिया से वर्क डन आप फाइंड कर सकते हो। देखो ये वाला एरिया बताना है आपको, एक तो ये ट्रायंगल बन रहा है यहाँ पे और एक बन रहा है ये रेक्टेंगल, ठीक है। तो जो वर्क डन है वो इसके एरिया से आएगा। इसको मैं नीचे लिख रहा हूँ, वर्क डन को वन बाई टू।
बेस तो है टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और हाइट है यहाँ पे फोर इंटू टेन की पावर फोर प्लस फिर ये जो रेक्टेंगल बन रहा है यहाँ पे छोटा सा, इसका एरिया क्या होगा, तो इसकी लेंथ तो है टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, टू से लेके फोर यानी कि टू का डिफरेंस है ना, तो टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री और हाइट है यहाँ पे टू इंटू टेन की पावर फोर, ये लेना है। देख लो कितना आ रहा है delta Q in process A C, ये आएगा थ्री एटी प्लस ये टू से टू उड़ा देंगे तो ये आ जाएगा यहाँ से फोर्टी, ये भी आएगा फोर्टी यानी कि एट्टी। आंसर क्या आया, फोर सिक्सटी जूल के बराबर। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पे, बी वाला ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in a process the molar heat capacity of a diatomic gas is ten by three R. Molar heat capacity आपको दे रखी है, स्पेसिफिक हीट दे रखी है मतलब। When heat Q is supplied to the gas, find the work done by the gas. ये बोला कि वर्क डन कितना होगा ये फाइंड करके बताओ, डब्ल्यू बताना है, तो उसके लिए डेल्टा यू भी होना चाहिए अपने पास। डेल्टा यू कितना होगा यहाँ पे, कौन सी गैस है ये, ये है डाई एटॉमिक गैस, और कोई भी डाई एटॉमिक गैस हो या कोई भी गैस हो उसके लिए अगर हम change in internal energy find करते हैं तो उसका फॉर्मूला होता है F by two mu R delta T. For diatomic gas, for di, diatomic gas जो डिग्री ऑफ फ्रीडम हो क्या होती है फाइव, तो five by two mu R और डेल्टा टी आपको दे रखा है क्या, नहीं दे रखा तो डेल्टा टी ही लिख दो। तो ये है चेंज इन इंटरनल एनर्जी। तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी आ गया अपने पास। दूसरी चीज, कितनी हीट हमने सप्लाई करी तो उसके लिए स्पेसिफिक हीट दे रखी है, जो हीट हम सप्लाई करेंगे उसका फॉर्मूला होगा mu C delta T. C की वैल्यू हमको दे रखी है टेन बाई थ्री आर, ये लेनी है, तो ये आएगा mu into ten by three R into delta T. तो दोनों वैल्यूज आ गई। अब डब्ल्यू बता सकते हैं हम लोग इजीली। डब्ल्यू इक्वल टू क्या होगा, first law of thermodynamics के according delta Q minus delta U होगा। डेल्टा क्यू है ten by three mu R delta T और डेल्टा यू है five by two mu R delta T. Solve कर लो तो म्यू आर डेल्टा टी तो कॉमन है, और अगर आप इन दोनों में ये ten by three minus five by three करोगे, क्योंकि ये बाकी चीज़ें कॉमन आ जाएंगी, तो ten by three minus five by two करना है आपको। बाकी म्यू आर डेल्टा टी मैं बाहर लिख देता हूँ, तो बताओ कितना आएगा, सिक्स एल सी एम आएगा, तो ये आएगा सिक्स एल सी एम लोगे तो ऊपर आएगा ये ट्वेंटी, इधर आएगा फिफ्टीन, यानी कि five by six mu R delta T बन रहा होगा। ये आ गया अपने पास, ये है वर्क डन। लेकिन ये क्यू की टर्म्स में बताना है, किसकी टर्म्स में बताना है, क्यू की टर्म्स में। तो एक काम करते हैं, जो हीट हम सप्लाई कर रहे हैं और जो वर्क है, इन दोनों का रेशियो देखते हैं कितना आता है। तो डब्ल्यू अपॉन क्यू है ना, डब्ल्यू तो है five by six mu R delta T और क्यू कितना है ten by three Mu R delta T. तो आप देख रहे हो ये म्यू आर डेल्टा टी तो उड़ जाएगा, ये है फाइव बाई सिक्स और नीचे है टेन बाई थ्री, उसको उल्टा कर दो थ्री बाई टेन बन गया। तो W अपॉन क्यू किसके बराबर आया, ये आएगा वन बाई फोर के बराबर। तो W आ गया अपने पास क्यू बाई फोर, यही अपना फाइनल आंसर है। क्यू की टर्म्स में बताना था इसलिए मैंने रेशियो लिया इधर। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पे, डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है।